Hello everyone, welcome to my channel Learn With Fayeja. आज हम एक ऐसी हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सोल्यूशन के बारे में बात करेंगे जिसमें आप यहाँ पे देख रहे हैं कि कानों में इस तरीके से घंटी बजना, जिसे हम रिंगिंग इन ईयर्स कहते हैं, सांस नहीं ले पाना, सांस लेने में कठिनाई होना, सांस लेने में तकलीफ होना या फिर सांस का तेजी से चलना। तो आप यहाँ पे देखें इस तरीके से सांस तेजी से चल रही है और सांस लेने में तकलीफ हो रही है, रुक रुक के सांसें आती है, या फिर दिल की धड़कनें जो है वो बढ़ गई है, तेजी से हार्ट बीट हो, होना और हार्ट का तेजी से पंपिंग होना, हाथ पैर जो है वो ठंडे हो जाते हैं, सिर में दर्द, तनाव या खिंचाव रहता है, नसों का खिंचाव रहता है, नाक में से इस तरीके से खून का बहना और थकान और सुस्ती लगना, आलस आना, सीने में दर्द की समस्या। आप कहीं भी अचानक से बैठे हो या फिर सोए हुए हैं, अचानक से सीने में दर्द हो सकता है। तो ये जो सारी प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्व करने वाली मेडिसिन के बारे में आज हम सीखेंगे। तो चलिए सीखते हैं आज के हमारे वीडियो लेक्चर में टेल्मिकाइन ए एम टैबलेट के बारे में। तो ये जो टैबलेट है उसके बारे में आज का हमारा डिटेल रिव्यू रहेगा। तो सबसे पहले हम सीखेंगे basic of medicine, use of medicine, label study, working and mechanism, dose of medicine, price of medicine, side effects, warnings, pregnancy category and drug drug interactions. तो ये जो सारे चैप्टर्स है वो आज हम वन बाय वन आज के हमारे वीडियो लेक्चर में कवर करेंगे। तो चलिए आज का हमारा वीडियो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं बेसिक इंट्रोडक्शन से। तो टेल्मिकाइन ए एम जो टैबलेट है वो कौन से क्लास से बिलोंग करती है? ये एक ऐसी क्लास की मेडिकेशन है जिसका नाम है एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स। तो ये मेडिसिन दो ड्रग के कॉम्बिनेशन से बनी हुई है। तो दो ड्रग का कॉम्बिनेशन है। कौन सा दो ड्रग है? तो आप यहाँ पे देखें, यहाँ पे टेल्मिसर्टान और एम्लोडिपिन, ये दोनों ड्रग से इसका ब्रांड नेम रखा हुआ है टेल्मी फोर, टेल्मिसर्टान एंड एम्लोडिपिन। तो ए एम फॉर एम्लोडिपिन। तो इसका जो ब्रांड नेम है टेल्मिकाइन ए एम, सॉल्ट कंपोजिशन इसका रहता है amlodipine five M G and telmisartan जो है वो फोर्टी एम जी में अवेलेबल है। नाउ अब कंपनी के बारे में जानें तो इसे manufacture Mankind pharma limited company करती है। ये एक Indian pharmaceutical and health care products को बनाती है। इसका जो हेड ऑफिस है वो दिल्ली में है। बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ, हमारी एक न्यू लॉन्च बुक है जिसका नाम है डिजीज एंड ट्रीटमेंट। तो आप यहाँ पे इसका रिव्यू देख सकते हो। ये पूरी कलर प्रिंटेड बुक है। इस बुक में किसी भी डिजीज़ का कॉजेस, सिम्टम्स, डायग्नोसिस, ट्रीटमेंट और इंट्रोडक्शन, ये जो सारे बेसिक डिटेल्स है वो आपको मिलेगी।
टोटल 125 डिजीज हमने कवर किए हैं, तो ये आपको बहुत अच्छी रहेगी। इसकी अभी दिसंबर जो ऑफर चल रही है उसके अकॉर्डिंग आपको बेस्ट प्राइस रहेगी 749 में। तो अभी ऑर्डर करें हमारी बुक। चलिए अब हम हमारे टॉपिक पे वापस से आते हैं कि टेल्मिकाइन एम हमने जो आगे यूजेस देखे हैं, हेल्थ प्रॉब्लम देखे, उसके अलावा अदर ऐसी कौन-कौन से यूजेस है, कौन-कौन सी कंडीशंस है जिसमें आपको ये मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाती है। तो स्पेशली ये जो मेडिसिन है वो हाई बीपी को ट्रीट करती है। अगर किसी को हाई बीपी है तो उसके मैनेजमेंट के लिए, उसको ठीक करने के लिए ये मेडिसिन का उपयोग होता है। तो ये अगर किसी को चेस्ट में पेन होता है तो उसे वो रिड्यूस करता है। किसी को हार्ट अटैक आया है, स्ट्रोक है या फिर डेथ होने की संभावना है तो ऐसे लोगों को भी ये मेडिसिन से ट्रीट किया जाता है। वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ, तो अगर आपको भी इसी तरीके से कोई हेल्थ प्रॉब्लम है और उसको आपका सोल्यूशन नहीं मिल रहा है तो आप एक्सपर्ट कंसल्टेशन मेरे साथ ले सकते हैं। तो आप यहाँ पे मेरा व्हाट्सअप नंबर देख सकते हैं, तो व्हाट्सअप के थ्रू आप अभी मुझे कांटेक्ट कीजिए, जिससे मैं आपकी हेल्थ प्रॉब्लम को समझ सकूँ और आपकी हेल्प कर सकूँ। नाउ आप यहाँ पे देख रहे होंगे ये मेरी चैनल है Learn With Fayeja. तो आप यहाँ पे रेशियो देख रहे होंगे, तो यहाँ पे सब्सक्राइब रेशियो है 4.9 और नॉट सब्सक्राइब रेशियो है 95.1%। आप में से कई लोग ऐसे हैं मेरे चैनल को देख रहे हैं, आपको अच्छी लग रही है, आप लाइक भी कर रहे हैं, लेकिन आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। तो आप मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, जिससे आपके रिलेटेड कोई भी हेल्थ इश्यू हो वो भी मैं आपको समझ सकूं और आपकी हेल्प कर सकूं। तो अभी सब्सक्राइब करें मेरी चैनल। लेबल स्टडी के बारे में बात करें तो आर एक्स आप यहाँ पे देख रहे हैं, तो मैंने आर एक्स का मतलब आपको समझा ही दिया है। वैसे तो मैं सभी ही वीडियो में आपको आर एक्स का मतलब समझाती हूँ। तो आर एक्स का मतलब होता है prescription based drugs. Prescription based drug किसे कहते हैं कि अगर आपको ये आर एक्स लिखा हुआ हो कहीं पे भी, तो अगर आपके पास प्रिस्क्रिप्शन है तभी आपको ये मेडिसिन मिल सकती है। नाउ इस टेबलेट के बारे में और भी जाने तो ये अनकोटेड बाय लेयर टेबलेट रहेगी। ये जो टैबलेट है वो ब्लिस्टर पैक में अवेलेबल रहती है एंड ईच पैक में टेन टैबलेट्स आती है। अब हम समझे इसके वर्किंग के बारे में, ये मेडिसिन हमारी बॉडी में जाके वर्क कैसे करेगी। तो ये मेडिसिन हमारे बॉडी में ब्लड वेसल्स को डायलेट कर देता है, जिससे ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, हार्ट में ब्लड फ्लो इंक्रीज करती है। तो आप यहाँ पे देखें कि ये जो ब्लड वेसल है इसका जो डायमीटर है वो छोटा है और इसका जो डायमीटर है वो बड़ा है। तो अगर टेल्मिकाइन आपको प्रिस्क्राइब की जाती है तो टेल्मिकाइन का काम क्या है कि जो ब्लड वेसल कॉन्स्ट्रिक्ट यानी कि उसका डायमीटर कम हो गया है वो उसे रिलैक्स करके डायलेट करती है यानी कि चौड़ा करती है, तो उसके जो स्मूथ मसल्स हैं वो खुल जाते हैं। तो ये इसका काम है। तो इस तरीके से जो ब्लड वेसल्स रिलैक्स होने आ, से बढ़ा हुआ है उससे बीपी कम हो सकता है। अब डोज के बारे में सीखें कि इसका डोज कितना रहेगा। इसका जो एडल्ट डोज है, टेलमिसर्टान का जो डोज रहता है वो 20 से लेके 80 mg दिन में एक बार रहता है। अब एम्लोडिपिन के बारे में बात करें तो एम्लोडिपिन का डोज 5 से लेके 10 mg दिन में एक बार। तो ये जो टैबलेट है ये कॉम्बिनेशन टैबलेट है, तो इसमें टेलमिसर्टान 40 mg अवेलेबल है। तो आप यहाँ पे देखिए इसका रेशियो 20 से 80 है, तो यहाँ पे 40 है। अब एम्लोडिपिन इसका डोज ये है तो ये 5 mg में अवेलेबल रहता है। तो इसको आप दिन में एक बार या फिर दो बार ले सकते हो। आ, इसको हाई डोज में नहीं लेना है, एक से ज़्यादा टेबलेट आपको नहीं लेनी है। जब भी आपको आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर है वो आपको बताएंगे कि आपको एक डोज लेना है या फिर दो टेबलेट लेनी है। नाउ प्राइस के बारे में बात करें, इसकी लेटेस्ट प्राइस क्या रहेगी, तो इसकी जो लेटेस्ट प्राइस है दिसंबर 2023 की 10 टेबलेट की आपको प्राइस रहेगी 75.9 रुपीज़। अगर आपको सिंगल टैबलेट चाहिए, एक टैबलेट की जानकारी चाहिए तो उसके लिए आपको पैसे होंगे सेवन रुपीज़ एंड फिफ्टी नाइन पैसे। वीडियो मैं आपको बताना चाहती हूँ, हमारी एक न्यू लॉन्च बुक है डिजीज एंड ट्रीटमेंट, जिसका नाम है बीमारियाँ और उनका उपचार। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं इस तरीके से पूरी बुक आएगी। तो अगर आपको हमारी बुक चाहिए तो अभी बेस्ट ऑफर चल रही है, उस ऑफर में आपको हमारी जो बुक है वो पड़ेगी रुपीज़ सेवन फोर्टी नाइन में। तो आपको भी हमारे साथ ऐसे ही स्टडी करना अच्छा लगता है तो आप ज़रूर से हमारी बुक लेंगे। अब साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में समझे तो अगर कोई पेशेंट ये मेडिसिन ले रहा है तो उसकी बॉडी में क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट्स दिखती है, तो चलिए देखते हैं। Swelling in arms and legs, हाथों और पैरों में सूजन हो जाना, कॉमन कोल्ड रहना, बैक एक, पीठ में दर्द या फिर गले का दर्द, ये सारे प्रॉब्लम्स रहते हैं। डायरिया होना, डिजीनेस, चक्कर आना, ड्राउसीनेस, कंफ्यूजन सा रहता है, रेशेस रहते हैं और बॉडी में वीकनेस रहती है। तो ये जो सारी साइड इफ़ेक्ट्स आपको दिख रही है, ये कंडीशन में आपको साइड इफ़ेक्ट्स टेलमिकाइंड एएम लेने से हो सकती है। अब कॉन्ट्राइंडिकेशन यानी कि वार्निंग के बारे में बात करें तो कैसे पेशेंट को ये मेडिसिन अवॉइड करनी है, तो चलिए देखते हैं। अगर किसी को टेलमिकाइंड एएम या फिर उसके जो सॉल्ट कंपोजिशन है उसके साथ एलर्जिक रिएक्शन बन रही है तो ऐसे पेशेंट को ये मेडिसिन अवॉइड करनी है। किसी को लीवर प्रॉब्लम और किडनी प्रॉब्लम्स है, सीवियर डिहाइड्रेशन रहता है, प्रेग्नेंट और ब्रेस्ट फीडिंग में भी आपको अवॉइड करना है। तो ऐसी कंडीशन में आपको टेलमिकाइंड एएम जो टैबलेट है वो अवॉइड करनी है, नहीं लेनी है।
अब प्रेगनेंसी कैटेगरी के बारे में बात करें तो इसकी प्रेगनेंसी कैटेगरी क्या रहेगी। प्रीवियसली हमने देखा कॉन्ट्राइंडिकेशन में कि ब्रेस्ट फीडिंग वुमन और जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं वो नहीं ले सकती है, तो इसके अकॉर्डिंग इसकी प्रेगनेंसी कैटेगरी डी रहती है। तो ये प्रेगनेंसी में अनसेफ मानी जाती है, प्रेगनेंसी एंड ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान इसे नहीं लेनी है। अब ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस के बारे में बात करें कि टेल्मिकाइन एएम की या फिर उसकी जो सॉल्ट कंपोजिशन है उसको कौन-कौन सी ड्रग के साथ नहीं लेना है, अवॉइड करना है। तो चलिए देखते हैं। Aliskiren, ramipril, ibuprofen, naproxen, simvastatin, digoxin, lithium, cyclosporine and tacrolimus. तो ये जो सारी ड्रग्स है उस ड्रग के साथ मैं आपको बताऊं तो ये मेडिसिन आपको स्पेशली खास करके अवॉइड करनी है। इसके कॉम्बिनेशन में टेल्मिकाइन हम नहीं लेंगे, अवॉइड करेंगे। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। ऐसी ही डिजीज़ एंड मेडिसिन के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट ड्रॉप करके भी मुझे बता सकते हैं कि आपको कौन से डिजीज़ और कौन से मेडिसिन के बारे में जानकारी चाहिए। Thank you for watching my video.